नमस्कार दोस्तों, प्रदीप नीता किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू की masala फुली फुली पूड़ी। अगर आप आलू के पराठे, आलू के पकोड़े, आलू की कचौड़ी खाने के शौकीन हैं तो ये masala puri आपको बहुत ही पसंद आएगी। देखिए कितने अच्छे से फुली फुली पूड़ियाँ बनकर रेडी हो गई है और बहुत ही सिंपल और आसान तरीके है इसे बनाने का। देखिए कितने अच्छे से बनी है आलू की गर्मा गर्म पूड़ियाँ और कम सामग्री में यह पूड़ियाँ बनकर रेडी हो गई है। आप लोग इसे देख सकते हो। चलो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर लिया है एक मिक्सर का जार। अभी डालेंगे इसमें एक चम्मच सौंफ डालिए, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। एक चम्मच जीरा लिया है और अदरक को छोटे टुकड़े में काट कर लिया है। दो से तीन हरी मिर्च ली है और इन सभी को इस तरह से दरदरा पीस लेना है। इन सभी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा यह पूड़ियों में। अभी यहाँ पर दो आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के, इनको उबाल लिया है। आलू को काटकर इस जार में डाल देंगे। इस तरह काट लेना है आलू को और इस जार में डाल देना है। अभी डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी, इसको डालकर पीस लेना है। इस तरह आलू के टुकड़े ना हो। देखिए इस तरह से हमें इनका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है। अब इस पेस्ट को एक बाउल में निकाल लेना है। इस तरह से सभी पेस्ट बाउल में निकाल लेना है यह आलू का। अभी डालेंगे इसमें आधा चम्मच हींग, आधा चम्मच अजवाइन, हल्दी आधा चम्मच, मिर्ची पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्ची पाउडर लिया है यहाँ पर मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक लिया है। नमक डाल रहे हैं। अगर आप चटनी अचार सब्जी के साथ बना रहे हो तो नमक थोड़ा कम डालिए। और इसमें डाली है सफ़ेद तिल्ली एक बड़ा चम्मच, इससे बढ़िया टेस्ट आता है। और आधा चम्मच गरम masala लिया है। हरा धनिया डाल दिया है थोड़ा सा इसमें। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच तेल को अच्छे से गरम किया है, इसको भी डाल दिए हैं। इससे हमारी पूड़ियाँ बहुत ही अच्छी खस्ता बनेगी। और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अगर आप ये पूड़ी या चाय के साथ खाने के लिए बना रहे हैं तो इसमें एक छोटा चम्मच नमक नमक ही डालें। अगर आप चटनी, अचार, सब्जी के साथ बना रहे हैं तो नमक थोड़ा कम डालिए। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पर मैंने लिया है आटा, एक बाउल में गेहूँ का आटा लिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल लेना है और इस आटे को इसी पेस्ट से गूँथ लेना है। अगर आपको पूड़ियों को एक्स्ट्रा करारी बनानी है तो इसमें चार बड़े चम्मच सूजी ऐड कर लीजिएगा। और देखिए इसे गूँथने में डेढ़ कप कप से थोड़ा ज़्यादा आटा लगा है। आटे को थोड़ा सख्त ही गूँथना है, इससे पूड़ियाँ हमारी करारी बनेगी। आटे को पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देना है। और पाँच मिनट के बाद एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है आटे को। जितनी अच्छे से मसलेंगे उतनी अच्छी पूड़ियाँ उतनी ही फुली फुली बनेगी। आटे को अच्छे से मसल कर चिकना कर लिया है। अब इसमें से बड़ी लोई तोड़ लिए है और इसको रोल भी बना लिया है। इसको हम अब बड़ी रोटी बेल लेंगे इस तरह से। इस तरह से देखिए बड़ी रोटी बेल लेना है। अब यहाँ पर मैंने कटोरी ली है, आप चाहे तो कोई भी ग्लास वगैरह यूज़ कर सकते हो। अब कटोरी से इस तरह पूड़ियाँ कट कर लेना है। इस तरह से पूड़ियाँ एक बराबर और जल्दी बन जाती है। देखिए सभी पूड़ियाँ बनकर रेडी हो गई है। अभी गैस पर एक गढ़ाई कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में यहाँ पर मैंने सोयाबीन का तेल लिया है, आप चाहे तो कोई भी तेल ले सकते हो। तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। यहाँ पर देखिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अभी एक एक कर ये पूड़ियाँ डालेंगे और जैसे ही पूड़ियाँ ऊपर आने लगे इनको हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये बहुत अच्छे से फूल जाएगी। करारी पूड़ियाँ बनानी हो तो गैस धीमा कर लीजिएगा और एक मिनट तक तल लीजिएगा, उसके बाद पलट दीजिएगा और सॉफ्ट पसंद हो तो हाई फ्लेम पर तलिएगा। मैंने यहाँ पर करारी पूड़ियाँ बनाई है। इन पूड़ियों को तलने में तीन से चार मिनट का समय लगता है। इस तरह से हम बाकी भी पूड़ियाँ बनाकर रेडी कर लिए हैं, ये देखिए। और यहाँ पर सभी पूड़ियाँ बनकर रेडी हो गई है। इन पूड़ियों को आप दही, चटनी, अचार या किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो। लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट या कोई त्यौहार इसे आसानी से बना सकते हो। सफ़र में भी ले जा सकते हो। दो से तीन दिन तक ख़राब नहीं होती है ये पूड़ियाँ। ये पूड़ियाँ एकदम करारी फूली फूली बनती है और खाने में एकदम बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए कितने अच्छे से फूली फूली पूड़ियाँ बनकर रेडी हो गई है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और गर्मा गर्म पूड़ियों का मज़ा लीजिएगा चाय के साथ।
बिल्कुल परफेक्ट पूड़ियाँ आलू की बनकर रेडी हो गई है। कम समय में, कम सामग्री में। बाय बाय दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।